हर साल कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी को धनतेरस का पर्व मनाया जाता है। पौराणिक मान्यता के अनुसार समुद्र मंथन के समय भगवान धन्वंतरी अमृत कलश लेकर प्रकट हुए थे। इस कारण लोग उस दिन बर्तन खरीदकर घर में पूजा करते हैं। वर्षा पर्याप्त धन वृद्धि के लिए धनतेरस के दिन तांबे का बर्तन खरीदना शुभ माना जाता है। कार्तिक कृष्ण त्रयोदशी 10 नवंबर को धनतेरस है। इस दिन सोने या चांदी की चीज़ें खरीदने का महत्व है। बहुत से लोग लक्ष्मी गणेश अंकित सोने चांदी के सिक्के खरीदते हैं तो स्टील, पीतल या तांबे आदि के बर्तन खरीदने वाले भी बाजार में दिखते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं अनुष्का और आज के इस वीडियो के माध्यम से आपके साथ धनतेरस 2023 से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण अपडेट शेयर करने वाली हूं। तो आज के इस वीडियो को आप सभी लास्ट तक देखें। वीडियो पसंद आती हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब अवश्य करें। तो दोस्तों, साल 2023 में त्रयोदशी तिथि 10 नवंबर 2023 को दोपहर बारह बजकर के पैंतीस मिनट पर प्रारंभ होगी और 11 नवंबर को दोपहर एक बजकर के पचपन मिनट पर समाप्त होगी। प्रदोष काल का समय रहेगा पाँच बजकर के उनतीस मिनट से लेकर के आठ बजकर के उनतीस मिनट शाम तक। वृषभ काल के बारे में बात करें तो वृषभ काल पाँच बजकर के चौदह मिनट से लेकर के सात बजकर के चालीस मिनट तक रहेगा। धनतेरस की पूजा के बारे में बात करें तो इसकी अवधि एक घंटे पचपन मिनट की रहेगी, पाँच बजकर के पचपन मिनट से लेकर के सात बजकर के चालीस मिनट तक। धनतेरस पूजन विधि के बारे में बात करें तो मैं आपको बता दूं कि धन्वंतरी जी की आपको पूजा करनी चाहिए। इसमें आपको आसन, अर्घ, स्नान, वस्त्र, आभूषण, गंध, केसर, पुष्प, धूप, दीप, नैवेद्य, आंचमन की ज़रूरत होती है और संध्या बेला में इनकी पूजा की जाती है। आपको मैं बता दूं कि त्रयोदशी तिथि प्रारंभ 10 नवंबर को मध्यरात बारह बजकर के पैंतीस मिनट से शुरू होगी। इसके साथ ही धनतेरस पूजा शाम में पाँच बजकर के चालीस मिनट से लेकर के शाम सात बजकर के चालीस मिनट तक की जाएगी। धनतेरस के दिन जो भी कुछ खरीदा जाएगा उसका दीपावली तक इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। दिवाली के दिन उसे देवी लक्ष्मी के सामने रखकर उसकी पूजा करनी चाहिए। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। इसी के साथ जय हिंद, वंदे मातरम।